तो गाइज ये वीडियो टिटिकेटेट है आप जैसे सभी तगड़े PUBG प्लेयर्स के लिए जिने यहाँ पर 15,000 के आसपास एक ऐसा स्मार्टफोन चाहिए जिस पर आप चिकन डिनर पर चिकन डिनर कर पाओ तो तुमारा भाई ऐसे 5 स्मार्टफोन लेकर आ चुका है तो आज की इस वीडियो में आपको बताने लो टॉप 5 ऐसे तगड़े स्मार्टफोन 15,000 के आसपास जिन में आपको यहाँ पर PUBG का एक आसम एक्स्पिरेंस मिलने वाला है और जिसके साथ आप यहाँ पर उन फोन्स म आपड़ेंस में चिकल्डियर कर पाओगे तो फिर बिना टाइम के शुरू करते इस ओसम वीडियो को उससे मैं अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे है वार कर दो सब्सक्राइब क्योंकि ऐसे तगड़े वीडियो में चैनल पर लेके आता रहता तो फिर चले वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो इस गेमिंग के लिए सबसे इंपर्णन होती है पर्फॉर्मन्स और यह लिस्ट मैंने यहां पर पर्फॉर्मन्स को ध्यान में रखते हैं आपको सभी फोल्स में देखने को मिल जाते हैं स्नैप्ड्रेगन 700 के उपर की सिरीज के प्रोसेसर इसके आपको सभी फोल्स में देखने को मिली कि LPDDR4 क्लास की राम और UFS 2.1 का स्टोरेज जो कि आपको एक बहुत ती अच्छी बूस्ट पर्फॉर्मन्स देने वाली है PUBG में तो इस मैंने फूल्स की रांग की यहां पर प्राइस की हिसाब से रखिये हैं बाक प्राइटरी है जो की 18 वैक टक फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है और बैक में आपको आपको यहां पर पॉब्जी का एक आउसम एक्स्पिरेंस देने वाला है इसी आप यहां पर इसकी बड़ी बैटरी के साथ लंबे समय तक गेमिंग कर सकते हो तो अगर आपका बज C1 Pro जिसमें आपको मिल जाता है Snapdragon 712, 6 GB की बड़ी RAM, 64 GB का internal storage इसे आपको मिलता है यहां पर 6.53 इंचेस का Full HD display पैनल और आपको मिलती है एक बड़ी बैटरी 5000 mh की जो की 18 Watt का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है और आपको बैक में मिलता है triple camera का setup जो की यहां पर 13 प्लस आपको एक overall awesome PUBG experience देने वाला है लेकर इसके downgrade की बात की जाए तो बस इसके triple camera setup है जो की कुछ इतना awesome नहीं है तो और अगर gaming के इसापते दिखाए जाए तो यह phone एक decent package है 15,000 रूपीज में तो guys list में third number का phone एक बहुत ही interesting package है उससे पहले तुमारा भाई Instagram पर है जहापर मैं आपको आपको मिल जाता हूँ लिंक डिस्रिप्शन में प्रोफाइल का जातर चेक कर सकते हो और अगर पसंद आए तो follow भी कर देना तो इस लीस का third number का phone है यहाँ पर realme 6 जिसमें आपको मिल जाता है Mediatek का Helio G90 एक गेमिंग सेंट्रिक प्रोसेसर इसके साथ आपको मिल जाती है जो की 30 वास का फास चार्जिंग सपोर्ट करती है और realme वालों का कहना है कि हमारा phone यहाँ पर चार्ज हो जाता है बस 55 मिनिट्स में और अगर कैमेरा की बात की जाए तो बैक में आपको quad camera setup मिल जाता है जिसमें 64 प्लस 8 प्लस 5 प्लस 2 मेरा पिक्सल का camera setup है इसके साथ एक और additional feature है 120 Hz का यहाँ पर touch response rate डिकने को मिल जाता है तो और अगर इस phone के बारे में बात की जाए तो G90T processor है 120 Hz का touch response rate है 90 Hz का refresh rate है डिस्पले में और 30 वेर्स की far charging है जो कि 55 मिनिट्स में चार्ज हो जाता है तो एक बहुत ही awesome package है गाईस बस यहाँ पर 14,000 रूपीज में तो गाईस आप इस device को 14,000 रूपीज में एक gaming device consider कर सकते ह तो गाईस अगर आप पब जी के साथ ता Samsung के फैन होना तो अगला device आप ही के लिए बनाए हमारे लिस्के सेकंड नमर के device है यापर Samsung M30S जिसमें आपको मिल जाता है Samsung Exynos 9611 का प्रोसेसर 4GB की RAM 64GB की इंटर्म डिस्प्ले की बात की जाए तो आपको मिलती है 6.4 इंचिस की Full HD AMOLED डिस्प्ले और इसके साथ 6000 इमेज की बहुत बड़ी बैटरी जो की 15 वैट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करती है इसके साथ 48 प्लस 8 मेगापिक्सल का बैक में ट्रिपल गामेरे सेट अप इस फोन के अगर PUBG के बारे में खास्तित की बात की जाए तो यह फोन यहाँ यहाँ पर बहुत ही तकड़ा और इंटेंस ग्राफिक्स वा एक्स्परियंस देने वाला है PUBG में और इस फोन की प्राइजिंग के बारे मात की जाए तो आपको फोन मिल जाए यहाँ पर 15500 रुपीज में तो गैस अगर लिस्ट के सबसे पहले नंबर के फोन की बात की जाए इसके जाए इसके जाए आपको मिलते है 4500 एमेज की बैटरी जो की 18 वास का फार्च चार्जिंग सपोर्ट करती है इसके जाए अगर बैक में क्वार्ट कामरेस की बात की जाए तो आपको मिलता है 64 प्लस 8 प्लस 2 प्लस 2 मेगापिक्सल का सेटप और एक एडिशनल और होती अच्छा पैकेज निगल कर आता है क्योंकि इस फोन में लिक्विड कूलिंग है यहाँ पर HDR ग्राफिक्स का सपोर्ट है इसके जाए आपको मिल जाती है 4500 एमेज की बैटरी एक पूल एजडी डिस्प्ले तो तो इस डिवास को भी आप आपने गिमिंग डिवास की त सब्सक्राइब करना मत भूलना थैंक्स पर वाचिंग बाबाए